Hello friends, welcome to my channel. आज मैंने बहुत ही सुंदर तोरण पट्टी बनाई है, बहुत ही खूबसूरत है। तो वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मैं बना के दिखाती हूँ मैंने कैसे इसको बनाया है। तो सबसे पहले मैंने चैन बनाया है। तो हमने यहाँ पे एक चैन बनाया, ये दो चैन, तीन, ये चार। इसके बाद हम दो राउंड इसे क्रोशिया में लेंगे और नीचे वाले फंदे से यहाँ से हमें धागे को निकालना है। ये दो दो फंदे हम बंद करते हुए जाएंगे। ये हमारा ट्रिपल क्रोशिया है। तो हमने इसको देखिए बना लिया है, बीच में फंदा जैसे बना है। अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे एक सिंगल क्रोशिया बनाया, दो सिंगल क्रोशिया, तीन, चार, पाँच, छः। तो हमने यहाँ पे एक साइड में छः सिंगल क्रोशिया बना लेना है। अब हम दूसरे साइड यहाँ पे बनाएंगे। तो यहाँ पर भी हम छः सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। बनाना बहुत ही आसान है, आप वीडियो को पूरा देखें। तो यहाँ पे हमने बना लिया है। अब इसके आगे हम जहाँ से हमने स्टार्ट किया था यहाँ से इसके अंदर से हमें धागे को निकालना है और यहाँ पे बंद कर देना है इस तरीके से। आगे हम चैन बनाएंगे। तो हमने देखिए एक चैन बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, ये दस। तो हमें दस चैन बना लेना है इस तरीके से। अब आगे हम दो राउंड इसे क्रोशिया में लेंगे और यहाँ पे हम गिनेंगे, काउंट करेंगे। तो एक, दो, तीन, ये चार। हमें चौथे चैन में यहाँ पर बनाना है, हम बनाएंगे। देखिए हम धागे को निकाला इसके अंदर से, फिर दो फंदे हमें इसे बंद करते हुए जाना है। ट्रिपल क्रोशिया बना हम बनाएंगे। तो ये बीच में फंदा जैसे बनेगा। अब इसके बीच में हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो जैसे अभी हमने बनाया छः सिंगल क्रोशिया एक साइड, तो इसमें भी उसी तरीके से बना लेना है।
तो यहाँ पे हमने बना लिया है धागे को नीचे से, यहाँ से, और इस फंदे के अंदर से ऐसे क्रोशिया को डालना है और धागे को हम निकाल लेंगे इस तरीके से। तो आगे की साइड हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, तो इसमें हम छः सिंगल क्रोशिया आगे बना लेंगे। तो ये हमने बना लिया है। इसके बाद हमने जहाँ से स्टार्ट किया था यहाँ से धागे को निकालेंगे और यहाँ पे बंद कर देंगे। अब आगे की साइड हम दस चैन बनाएंगे। तो ये हमने बना लिया है। अब दो राउंड ऐसे क्रोशिया में लेना है और फिर एक, दो, तीन, ये चार, चौथे चैन में हम धागे को निकालेंगे यहाँ से और दो दो फंदे हमें इसको बंद करते हुए जाना है, जैसे अभी हमने बनाया था बिल्कुल उसी तरीके से। अब इसके अंदर हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे, तो आगे हम बना लेंगे इसे। तो देखिए हमने ये बना लिया है। इसकी लंबाई जितना आप रखना चाहें उतना रख सकती हैं। अब इसके आगे हमने यहाँ पे दूसरा कलर का धागा लिया है और हमें ये जो डिज़ाइन हमने बनाया सिंगल क्रोशिया, वहाँ बीच से हम धागे को जोड़ेंगे। तो इसे हमने बंद कर लिया है। इसके बाद ऐसे एक राउंड हम क्रोशिया में लेंगे इस तरीके से, और यहाँ जो चैन हमने बनाया है बीच से, चैन के बीच से हमें यहाँ से धागे को निकालना है ऐसे, और हमें क्रोशिया में लेना है। तो हम ये पफ बनाएंगे, थोड़ा सा धागा खींच के हमें धागे को लेना है। तो देखिए हमने दो राउंड क्रोशिया में लिया, एक ही फंदे में से हमें धागे को निकालना है। ये तीन और ये चार, तो हमें चार ही राउंड यहाँ पे क्रोशिया में लेना है धागे को। तो इसके बाद हम ये जो फंदे हैं एक ही साथ हम सारे फंदे बंद कर देंगे। तो हमने इसको बंद कर दिया। अब इसके आगे हम चैन बनाएंगे। तो हमने एक बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, ये छः, तो हमें बीच में छः चैन रखना है। इसके बाद हम फिर पफ बनाएंगे और उसी फंदे के अंदर से जिसमें अभी हमने बनाया यहाँ से, तो चार राउंड हम इसे निकालेंगे। क्रोशिया में धागे को रखेंगे पफ बनाने के लिए।
ये चार धागा हमने निकाल लिया। इसके बाद हम ये फंदे जो हैं इनको बंद कर देंगे हम एक साथ इस तरीके से। अब यहाँ जो ये सिंगल क्रोशिया हमने बनाया है, यहाँ बीच में इसको हम सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे। इसी तरीके से इसको बनाते हुए जाना है। अब यहाँ ये जो चैन है इसके बीच से हमें धागे को निकालना है पफ बनाने के लिए। तो चार राउंड ऐसे हम क्रोशिया में रखेंगे। ये फंदे हम साथ में बंद कर देंगे। अब बीच में हम छः चैन बनाएंगे। और फिर हम उसी वाले फंदे में यहाँ से धागे को निकालना है पफ बनाने के लिए। तो हम यहाँ पे चार राउंड ऐसे क्रोशिया में धागे लेंगे। अब इन फंदों को हम बंद कर देंगे एक साथ। अब यहाँ पे हम बीच में इसको सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे। इसी तरीके से आगे बना लेना है पूरा। तो एक साइड का हमने बना लिया है। अब आगे हम बताएंगे। चैन हम करेंगे तो हमने एक बनाया, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो यहाँ पे छः चैन रखेंगे और हमें बीच में यहाँ पे यहाँ से बीच में हम एकदम इसको सिंगल क्रोशिया से बंद कर देंगे इस तरीके से। फिर आगे हम छः चैन करेंगे। इसको हम टर्न कर लेंगे, घुमा लेंगे और फिर हमें यहाँ बीच से इसको सिंगल क्रोशिया बना लेना है, बंद कर देना है इस तरीके से। और फिर आगे हम पफ बनाएंगे जैसे हमने नीचे का बनाया है, इसी फंदे में से हमें बनाना है इसमें से हमने अभी बनाया था। तो यहाँ पे हम चार राउंड ऐसे क्रोशिया हम निकालेंगे। और ये फंदे जो हैं सब एक साथ बंद कर देने हैं और बीच में छः चैन रखना है। तो यहाँ पे हम छः चैन बनाएंगे।
फिर आगे हम पफ बनाएंगे, उसी वाले फंदे में से हमें चार अंडे से क्रोशिया में निकालना है। और इन फंदों को हम एक साथ बंद कर देंगे। इस तरीके से इसको बंद कर देना है। और फिर आगे हम ये जो हमने हरा कलर का सिंगल क्रोशिया बनाया है उसी के बीच में यहाँ से सिंगल क्रोशिया से हम इसको बंद कर देंगे। तो आगे इसी तरीके से हम बनाते हुए जाएंगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया है। अब यहाँ से हम दूसरा धागा लेंगे। तो जहाँ से हमने ये सिंगल क्रोशिया बनाया है, देखिए यहाँ से धागे को हमें जोड़ लेना है पहले। तो हमने यहाँ पे इसको बंद कर देना है। यहाँ पे सिंगल क्रोशिया हमने बनाएंगे। तो एक हमने बंद किया जो वो, और ये अभी बनाया दो, ये तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। तो इसके अंदर हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे और फिर हम इसके ऊपर तीन चैन रखेंगे। तो देखिए हमने एक बनाया, ये दो और ये तीन। अब हम नीचे वाले जो फंदे हैं ये दो, दोनों के अंदर से यहाँ से देखिए ध्यान से आप धागे को निकालना है इस तरीके से। और ये जो ऊपर वाला फंदा है फिर उसके अंदर से भी हमें धागे को निकाल लेना है इस तरीके से। और ये जो हमने सिंगल क्रोशिया बनाया है यहाँ से इसके बीच में से हमें फिर सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देना है इस डिजाइन को, देखिए इस तरीके से। और ये जो चैन है इसके अंदर से हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो इसके अंदर हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे जैसे अभी हमने बनाया था उसमें। हर चैन में आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। तो यहाँ पे हमने आठ सिंगल क्रोशिया बना लिया है। इसके बाद ये जो पफ हमने बनाया है यहाँ से बीच में से इसके अंदर हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे यहाँ पे। अब ऊपर की साइड हम तीन चैन करेंगे।
और फिर नीचे वाले फंदे से दोनों फंदे में से हमें क्रोशिया को डालना है इस तरीके से और फिर धागे को निकालेंगे हम। और ये ऊपर वाला जो फंदा है उसके अंदर से भी हमें धागे को निकाल लेना है इस तरीके से। और फिर आगे हमें सिंगल क्रोशिया के यहाँ पे हम सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देंगे। सिंगल क्रोशिया के ऊपर ही हमें ये डिजाइन बनाते हुए जाना है। फिर आगे हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो चैन में हमें आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। और जो ये जहाँ हमने सिंगल क्रोशिया से बंद किया है वहीं पर हम तीन चैन करके ये ऊपर की साइड ये डिजाइन बनाएंगे। तो जैसे हमने अभी बनाया उसी तरीके से आगे बनाते हुए जाना है। यहाँ पे हम बना लेंगे आगे। तो देखिए हमने इसको बना लिया है। ये सिंगल क्रोशिया जहाँ जहाँ पे हमने बंद किया है पीला कलर का, उसी के ऊपर हमने डिजाइन बनाया है। तो आगे हम अब बना के दिखाते हैं आपको। देखिए सिंगल क्रोशिया इसी के ऊपर हम डिजाइन बनाएंगे। तो हम दिखा रहे हैं इसको फिर से बंद करके। तो देखिए ये पफ है, पफ के अंदर यहाँ पे हमें सिंगल क्रोशिया बना लेना है यहाँ पे। अब इसके ऊपर हम तीन चैन करेंगे। तो हमने यहाँ पे एक बनाया, ये दो और ये तीन। अब इसके बाद हम नीचे वाले फंदे में से यहाँ से देखिए ये दोनों फंदे में से हमें धागे को निकालना है इस तरीके से। और जो ऊपर वाला फंदा है यहाँ पे उसके उसके भी अंदर से हम धागे को निकाल लेंगे। अब आगे हम देखिए सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो यहाँ पे हम आठ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे। हर चैन में आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। तो हमने यहाँ पे बना लिया। ये ऊपर की साइड हम तीन चैन रखेंगे और यहाँ से देखिए धागे को निकालना है। ऊपर वाला भी फंदा हम इसको बंद करेंगे। नीचे वाले फंदे में से यहाँ से देखिए हमें धागे को निकाल लेना है और इसको ऊपर का धागा भी बंद कर देना। और आगे हम फिर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। आठ सिंगल क्रोशिया बना लेना है। तो जहाँ पे हमने पीला कलर का सिंगल क्रोशिया बनाया उसी के ऊपर हम डिजाइन बनाएंगे और फिर इसके आगे हम सिंगल क्रोशिया बनाएंगे।
बनाना बहुत ही आसान है, वीडियो को आप ध्यान से देखेंगे तो अच्छी तरीके से आप बना सकते हैं। तो देखिए हम सिंगल क्रोशिया के पास पहुंच गए हैं। अब इसके ऊपर हम तीन चैन बना लेंगे और नीचे वाले फंदे से यहाँ से धागे को हमें निकाल लेना है और फिर ऊपर वाला भी फंदे में से हमें निकाल लेंगे और फिर आगे हम यहाँ पे सिंगल क्रोशिया के आगे इसको हम बंद कर देंगे। अब ये जो चैन हमने बनाया है, अब इस चैन के अंदर हम आठ सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। तो हमने यहाँ पे बना लिया है आठ सिंगल क्रोशिया। अब हम पफ के आगे यहाँ पे इसके आगे हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे। अब फिर ऊपर की साइड हमें तीन चैन बना लेना है और फिर नीचे वाले फंदे से हमें धागे को निकालना है और ऊपर वाला जो फंदा है उसमें से भी निकाल लेना है और फिर आगे हम एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इसे। अब इसके आगे हम यही आठ सिंगल क्रोशिया बनाते हुए जाएंगे। इसी तरीके से इसको बना लेना है। तो देखिए हमने यहाँ पे ये बना के तैयार कर लिया है। तो हमने तोरण पट्टी हमारी बन के तैयार हो गई है। कितना सुंदर लग रहा है, आप इसे ज़रूर बनाएं। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई डिजाइन के साथ। Thank you.